हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं धर्मवीर सौरभ। आज के इस video में हम लोग देखेंगे मैथ का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और इस video के अंदर से ही सब क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव, और आप एक नज़र में ये देखने के बाद आपको याद हो जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं हम अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि three four seven two seven six seven nine का बहुलक होगा। तो इसे बहुलक का मतलब होता है कि जिसकी संख्या ज़्यादा हो, ये लो लेवल का है। तो किसकी संख्या ज़्यादा है, तो हम देख रहे हैं कि जो सेवन है वो सेवन थ्री टाइम्स आया है, तो सेवन हो गया आंसर, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन के बात करेंगे कि दो नंबर क्वेश्चन है three five two five seven five eight five का बहुलक होगा। तो आप तो जान ही गए होंगे कि इसमें से कौन सा होगा। तो हम देख रहे हैं कि जो फाइव डिजिट हैं वो ज़्यादा बार आया है, तो जो डिजिट ज़्यादा बार आएगा वो उसका आंसर हो जाएगा, तो यानी option number C right answer होगा। अगले क्वेश्चन के बात करेंगे हम, तो अगला क्वेश्चन है कि किसी बारंबारता का बहुलक होता है, तो ये हमारा राइट आंसर होगा कि अधिकतम बारंबारता मान। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किसी बारंबारता का बहुलक कौन होता है, तो अधिकतम जो बारंबारता मान होता है वही होता है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि एक तीन जीरो तीन एक तीन का बहुलक होगा। तो आप देखते होंगे कि ये जो थ्री डिजिट हैं वो ज़्यादा बेर आया है, तो यानी आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। ये 2014 में 2018 में पूछ चुका है, तो इसलिए आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन है कि three five three seven six four two one की माध्यिका है, तो माध्यिका कैसे निकाला जाता है, तो सबको ऐड कर दो, यानी five three eight eight seven हो जाएगा फिफ्टीन और सिक्स ट्वेंटी वन और फोर ट्वेंटी फाइव और टू ट्वेंटी सेवन और वन एट ट्वेंटी एट, यानी सबको काउंट करो कि कितना है, तो two two four two six एक सेवन, सेवन डिजिट है, तो सेवन से जब ट्वेंटी एट में डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा फोर, यानी ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। ठीक है, अगले क्वेश्चन के बात करेंगे हम कि प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्य कौन होगा, तो यानी option number B is a right answer होगा, यानी प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का जो माध्य होगा वो टू होगा। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम तीन लगातार प्रकृत संख्याओं का माध्य होगा। हमारा क्वेश्चन है कि प्रथम तीन लगातार प्राकृतिक संख्याओं का माध्य होगा, तो इनमें से कौन सा होगा? तो option number B right answer होगा, यानी टू होगा। अगला क्वेश्चन की संचयी बारंबारता वक्र कहलाती है, यानी संचयी बारंबारता वक्र कहलाती है, तो क्या कहलाती है? तो option number A right answer होगा, यानी तोरण। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि वर्ग अंतराल 10 और बीच के 20 का वर्ग चिन्ह होगा, यानी 10 और 20 का वर्ग चिन्ह क्या है? तो हम देख रहे हैं कि वर्ग अंतराल जो है वो इसके क्या हो सकता है, वर्ग अंतराल 10 और बीस का वर्ग चिन्ह, तो वर्ग चिन्ह का मतलब होता है यानी कि इसके बीच वाला संख्या, यानी हमको देखें दोनों का वर्ग अंतराल का वर्ग चिन्ह जो होता है दोनों को जैसा कि ऐड कर कर टू से डिवाइड किया जाता है, तो ट्वेंटी या टेन कितना होगा? थर्टी, यानी थर्टी को टू से डिवाइड कर फिफ्टी, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्राप्तांक पाँच दो सात जीरो छः तीन नौ की माध्यिका होगी, यानी इसकी माध्यिका क्या होगी? तो ऑप्शन डी राइट होगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, माध्यिका बता चुके हैं कैसे निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन है कि यदि एक्स थ्री फोर फाइव का माध्य फोर हो तो एक्स का मान होगा, तो एक्स का मान क्या हो सकता है? तो एट होगा, यानी कैसे निकाला जाता है एट, यानी सॉरी यानी एक्स थ्री फोर फाइव का माध्य फोर हो तो इसका मान होगा, यानी क्या हो सकता है इसका मान, तो इसका आंसर फोर होगा। ठीक है, आप जब सॉल्व करेंगे तो इसका फोर आंसर आएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे हम, प्राप्तांक को seven three five two twelve ten nine के माध्यिका निम्नलिखित में कौन होगा? तो माध्यिका निकालने का आप लोग जानते हैं कि कैसे माध्यिका निकाला जाता है, तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए आठ, यानी एट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि पी क्यू आर का गणितीय माध्य निम्नलिखित में कौन सा होगा, इसमें से कौन सा निम्नलिखित में से होगा, तो कौन सा होगा? तो option number D right answer होगा, यानी P Q P plus Q plus R by three, यानी जो डिजिट होता है उसको ऐड किया जाता है और divided by number of digit. ठीक है, यानी जितना डिजिट रहता है उसको ऐड कर कर जितने डिजिट की संख्या रहती है उसे डिवाइड कर दिया जाता है। अगला क्वेश्चन कि प्रथम पाँच प्रकृत संख्याओं का माध्य निम्नलिखित में कौन होगा, इसमें से देखना है कि कौन होगा, तो ऑप्शन नंबर जो होगा यानी प्रथम पाँच प्रकृत संख्याओं का माध्य निम्नलिखित में कौन होगा, इसमें से कौन हो सकता है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, यानी थ्री हो सकता है।
अगला क्वेश्चन है कि चर मान दो तीन चार तीन पाँच तीन एक दो तीन का बहुलक निम्न कौन, तो बहुलक आप बता सकते हैं, यानी थ्री जो डिजिट है बार बार आया है तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। चर मान इतना इत, पाँच तीन आठ दो चार, यानी क्वेश्चन नंबर सोलह का बात करेंगे हम। सोलह नंबर का जो क्वेश्चन है कह रहे हैं कि चर मान सोलह नंबर क्वेश्चन का हम ध्यान से देखेंगे कि चर मान पाँच तीन आठ दो चार की माध्यिका है कौन है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी फोर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित सारणी में चर मान सात की संचयी बढ़ता इनमें से कौन सा है, यानी कौन सा इसमें से है, तो कौन सा हो सकता है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा यानी टेन होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करेंगे हम। आंकड़ा आठ छः बारह चार तेरह, यानी क्वेश्चन नंबर अठारह, आंकड़ा आंकड़ों आठ छः बारह चार तेरह बीस सात दो तीन तीन दो परिसर होगा, तो ये परिसर इसका आंसर होगा राइट आंसर, यानी अठारह का जो राइट आंसर होगा वो आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, यानी आंसर होगा आपका अठारह। ठीक है, ये अठारह राइट आंसर होगा परिसर निकालने का, यानी सबको ऐड करेंगे और उतने से डिवाइड करेंगे टू से, यानी जितना होगा उतने से। अगले क्वेश्चन देखेंगे हम, निम्नलिखित वितरण में बहुलक वर्ग क्या होगा, बहुलक वर्ग इसमें से क्या होगा ये आपको बताना है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, यानी चालीस पचास होगा। चालीस पचास इसलिए सबसे ज़्यादा जो होता है वही बहुलक वर्ग होता है, तो सबसे ज़्यादा फोर्टी फाइव है पैंतालीस, तो पैंतालीस के ऊपर चालीस पैंतालीस है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किसी वितरण के माध्य बहुलक और माध्यक के बीच मूल संबंध होता है, क्या मूल संबंध होता है ये जानना बहुत ही जरूरी है। तो ये होता है ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, बहुलक बराबर तीन माध्यक माइनस टू माध्य होता है, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किससे माध्यिका आलेखीय दंड से ज्ञात किया जा सकता है, किससे माध्यिका आलेखीय दंड से ज्ञात किया जा सकता है, यानी इक्कीस का मेरा राइट आंसर हो सकता है सी, यानी ऑप्शन सी यानी तोरण। बाईस नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में कौन आलेख द्वारा निर्धारित नहीं किया जा सकता है, यानी बाईस का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी माध्य, माध्य को नहीं किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, तो इसका राइट आंसर होगा यानी बाईस का जो राइट आंसर सी होगा यानी माध्य को। अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर, संख्या हो एक दो तीन डॉट डॉट एन का माध्य है, यानी तेईस का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी N plus one by two, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि किसी बारंबारता बंटन का बहुलक आलेख द्वारा निम्नलिखित में से किससे निर्धारित किया जा सकता है, यानी चौबीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी आयत चित्र के द्वारा, आयत चित्र के द्वारा निर्धारित किया जा सकता है।
पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि चरों को आरोही या अवरोही क्रम में रखने पर बीच वाले चर का मान कहलाएगा। बीच वाले चर का मान क्या कहलाएगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये पच्चीस वाला। तो पच्चीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी माध्यिका। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि दो पाँच पाँच तीन तीन छः का बहुलक होगा। तो आप तो बहुलक ये बता सकते हैं छब्बीस का, यानी राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी तीन। अगले क्वेश्चन के बात करेंगे हम। अगला क्वेश्चन कि वर्ग अंतराल ए माइनस बी का वर्ग चिन्ह होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्ग अंतराल ए माइनस बी का वर्ग चिन्ह होगा। तो सत्ताईस का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी A plus B by two, यानी ए और बी को जोड़ा जाता है और टू से डिवाइड किया जाता है, यानी वर्ग चिन्ह याद रखिएगा वो माइनस नहीं है, ए और बी का वर्ग अंतराल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि दो चार छः पाँच अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन के बात कर रहे हैं हम कि दो चार छः आठ चार छः तीन चार का बहुलक होगा। तो ये बहुलक बहुत बार पूछता है, तो इसलिए इसे याद रखना जरूरी है। तो अट्ठाईस का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी चार, ठीक है। बात करेंगे उनतीस नंबर क्वेश्चन का। तो उनतीस नंबर क्वेश्चन, यदि चार लगातार विषम संख्याओं का माध्य छः हो तो सबसे बड़ी संख्या है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उनतीस का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी नौ, ठीक है। अगले क्वेश्चन के बात करेंगे हम कि छः चार तीन छः चार तीन चार छः पाँच तथा एक्स का बहुलक हो सकता है, यानी तीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी क्या हो सकता है तो चार तथा छः दोनों हो सकता है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम दस सम प्राकृतिक संख्याओं का माध्य है। प्रथम दस सम प्राकृतिक संख्याओं का माध्य है, तो मेरा राइट आंसर होगा इकतीस का सी, यानी ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है इलेवन होगा, ठीक है, राइट आंसर। अगर बत्तीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि तोरण खींचने के लिए वर्ग अंतरालों को होना चाहिए, क्या होना चाहिए? तो बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन बी यानी अपवर्जी होना चाहिए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि माध्य, माध्यिका और बहुलक के बीच संबंध होता है, क्या संबंध होता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार आने के लिए बहुत संभावना है। तो थर्टी थ्री का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी राइट आंसर होगा x minus z equal to three into x minus y, ये राइट आंसर है, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। ओके, तैंतीस का। अब बात करेंगे चौंतीस नंबर क्वेश्चन का। तो दिए गए आंकड़ों एक जीरो पाँच का माध्य है, तो चौंतीस का राइट आंसर हमारा होगा बी यानी दो होगा, क्योंकि आंकड़ों का जो माध्य है यानी थ्री होना चाहिए, यानी थर्टी फोर का राइट आंसर हमारा थ्री होना ही चाहिए, क्योंकि जीरो फाइव और वन सिक्स और थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा। ओके, तो टू ही होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा।
थर्टी फाइव क्वेश्चन देखेंगे, यानी पैंतीस नंबर की वर्ग बीस पैंतीस का वर्ग चिन्ह होगा, तो दोनों का ऐड करेंगे और डिवाइड कर देंगे तो पैंतीस और बीस हो जाएगा पचपन, तो पचपन के आधा कितना होता है, तो मेरा राइट आंसर होगा थर्टी फाइव का राइट आंसर सी, यानी सत्ताईस पॉइंट पाँच होता है। ठीक है, याद रखिएगा। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन का, छत्तीस नंबर क्वेश्चन का, तो सात छः चार आठ नौ की माध्यिका है, यानी छत्तीस का जो राइट आंसर है हमारा वो बी होगा, यानी सात होगा। सैंतीस के वर्ग अंतराल चौबीस चालीस का वर्ग चिन्ह होगा, तो बहुत इजी है, चौबीस और छत्तीस को ऐड करेंगे तो हो जाएगा बाबू। इसका मतलब वर्ग चिन्ह का एक फार्मूला होता है, निचली सीमा प्लस ऊंचली सीमा, तो निचली सीमा हो जाएगा ट्वेंटी फोर, आ ऊंचली सीमा यानी लोअर लिमिट अपर लिमिट, तो एक होगा चौबीस एक तीस, तो दोनों को जोड़ेंगे डिवाइडेड बाई टू, तो चौबीस और तीस हो जाएगा चौवन, चौवन का आधा सत्ताईस, यानी option number B right answer होगा। अब बात करेंगे अड़तीस का, तो चौबीस पंद्रह बाईस तेरह नौ का तो तीस का परिसर होगा, तो ये राइट आंसर होगा हमारा अड़तीस का राइट ऑप्शन डी, यानी ट्वेंटी वन आंसर होगा। अब बात करेंगे थर्टी नाइन का क्वेश्चन का, X, X plus three, X plus six, X plus nine तथा एक्स प्लस बारह का समांतर माध्य है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो थर्टी नाइन का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी X plus six. Question number forty देखेंगे, चालीस, छः आठ नौ एक्स तथा तेरह का माध्य दस हो तो एक्स का मान होगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चालीस नंबर का सी जो राइट आंसर होगा यानी चौदह। फोर्टी वन क्वेश्चन देखेंगे, यानी इकतालीस तीन पाँच चार तीन दो एक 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 तीन का बहुलक है, तो आप लोग बहुलक बहुत ईजी हो गया, आप बता सकते हैं, तो राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे फोर्टी टू के प्रथम पांच विषम संख्याओं का माध्य है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो फोर्टी टू का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी यानी चार, याद रखिएगा। तो ये रहा हमारे तरफ से बहुत ही इंपॉर्टेंट मैथ का objective questions. ऐसे ही video देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं और हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर टोटल एक्सरसाइज का objective questions देखें। Okay, thank you.